Unacademy. Let's crack it.
नमस्कार दोस्तों, रिसेंटली इंडियन नेवी के स्पोक्स पर्सन द्वारा ये ट्वीट किया गया जिसके अंदर पता लगा कि भारत के आत्मनिर्भर भारत को एक बहुत बड़ा बूस्ट मिला है, क्योंकि भारत के BrahMos missile की एक्सटेंडेड रेंज को रिसेंटली राजपूत क्लास डिस्ट्रॉयर के ऊपर टेस्ट किया गया है। क्या कहा आपने? रिसेंटली अंडमान निकोबार आइलैंड से एक मिसाइल टेस्ट की जानी थी, भारत की Cruise missile, जिसके लिए लगभग 900 किलोमीटर का नो फ्लाई जोन घोषित किया गया था। नो फ्लाई जोन क्या होता है शॉर्ट में बता देता हूं कि जैसे अगर मान लो यहां से हम मिसाइल टेस्ट कर रहे हैं और यहीं से एक हवाई जहाज जा रहा है और हमने उस मिसाइल को टेस्ट किया, हवाई जहाज फूट गया, इसी कंडीशन में भारी नुकसान होगा। अगर किसी और देश का हवाई जहाज था वो फूट गया तो और भी भारी नुकसान होगा। ऐसी कंडीशन में भारत सरकार पहले से बता देती कि हम मिसाइल को टेस्ट करने वाले हैं तो ये रीजन नो फ्लाई जोन होगा, यहाँ से कोई भी हवाई जहाज, ड्रोन वगैरह ना जाए। वही चीज यहां पर की गई, 900 किलोमीटर का नो फ्लाई जोन घोषित किया गया। बट इसके पहले जब भी BrahMos missile को टेस्ट किया जाता था तो 400 किलोमीटर, 500 किलोमीटर का नो फ्लाई जोन घोषित किया जाता था। मैक्सिमम अभी तक 720 किलोमीटर का नो फ्लाई जोन घोषित किया गया था। जब एक्सटेंडेड रेंज मिसाइल सिस्टम को हम टेस्ट कर रहे थे वो फेल हो गया था। इस बार 720 किलोमीटर नहीं बल्कि 900 किलोमीटर का नो फ्लाई जोन घोषित किया गया और मिसाइल सक्सेसफुली टेस्ट हुई। मतलब माना जा रहा है कि 800 से 900 किलोमीटर वाली जो BrahMos missile है उसे टेस्ट किया गया और ये बहुत सिग्निफिकेंट है भारत की defence capabilities point of view से। इसे और डिटेल में चर्चा करेंगे, पर इस वीडियो में देखो किस तरीके से इस मिसाइल को टेस्ट किया गया था। चारों तरफ ऐसी रोशनी हुई, कुछ नहीं दिख रहा है, और वो जारी ब्रह्मोस। माना जा रहा है कि 900 किलोमीटर रेंज वाली ब्रह्मोस है और ये कैमरे में इस तरीके की गर्जन इसकी सुनाई दे रही है। आप देख सकते हो कितनी पावर ये क्रिएट कर रही है। दोस्तों डिटेल में चर्चा करेंगे कि BrahMos missile सिस्टम की एक्सटेंडेड रेंज मिसाइल सिस्टम क्यों इंपॉर्टेंट है। बट आगे बढ़ने से पहले एक सवाल आप लोगों से पूछूंगा कि मार्तंड सन टेम्पल किस राज्य या यूनियन टेरिटरी के अंदर स्थित है? लद्दाख, राजस्थान, जम्मू कश्मीर, मध्य प्रदेश। रिसेंटली काफी न्यूज में है। सही जवाब नीचे कमेंट के अंदर दोगे और <coughs> जो सही जवाब देगा ना उसके कमेंट के ऊपर मैं हार्ट दूंगा। इसके अलावा यूपीएससी सीएससी की तैयारी करना, इंडिया के टॉप एजुकेटर से ऑफलाइन क्लास के अंदर पढ़ना है तो unacademy की ऑफलाइन क्लासेस दिल्ली के करोलबाग, मुखर्जी नगर के अंदर, प्रयागराज के सिविल लाइंस के अंदर खुल चुकी है, जहां पर इंडिया के टॉप एजुकेटर आप लोगों को ऑफलाइन क्लास के अंदर पढ़ाएंगे। डिटेल में आपको यूपीएससी सीएससी की तैयारी कराएंगे, प्रीलिम्स की, मेंस की, इंटरव्यू की, इन सब की टेस्ट सीरीज आप लोगों को दी जाएगी, रीडिंग मटेरियल आपको दिया जाएगा। कंप्लीट प्रिपरेशन के लिए जो भी चीजें लगती है वो सब कुछ आपको यहाँ पर मिलने वाली है। अब आप कहोगे सर बहुत अच्छी चीज है तो हम जुड़ना चाहते हैं, तो नीचे ना एक कमेंट है, pathfinder नाम से, उसके अंदर एक लिंक दी हुई है, उस लिंक को टच करना। जैसे आप लिंक को खोलोगे तो आपको एक नया फॉर्म खुल के मिलेगा, उसमें अपना नाम, नंबर और एजुकेटर के अंदर शुभेंद्र डालना। उसके बाद आपको दो लिंक और मिलेगी। पहली लिंक मिलेगी मेरे लेक्चर की पीडीएफ की और दूसरी लिंक मिलेगी आपको मंथली current affairs मैगजीन की, जो भी आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलने वाली है। दो फायदे तो ये हुए उस लिंक को भरने के। तीसरा फायदा आपको ये मिलेगा कि हमारी टीम आपको रीच आउट करेगी और इस प्रिपरेशन रिलेटेड चीजें के ऊपर आपको डिटेल में समझाएगी कि क्यों अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन इतना इंपॉर्टेंट है, ऑफलाइन क्लासेस के अंदर आपको क्या क्या बेनिफिट मिलने वाले हैं, वो सब के ऊपर भी आपको गाइडेंस जो है वो दी जाएगी। इसके अलावा 6 फरवरी के दिन 5 से 7 बजे के बीच में तालकटोरा स्टेडियम के अंदर अनअकैडमी के दिग्गज Roman Saini sir, IAS Saumya ma'am, ये आप लोगों का एक सेमिनार लेने वाले हैं, जहां पर आपको डिटेल में बताएंगे किस तरीके से यूपीएससी की तैयारी करनी चाहिए, आपको टिप्स देंगे और इवन जो बच्चे यहां पर जुड़ेंगे उनको स्कॉलरशिप भी मिलेगी अनअकैडमी की तरफ से। चलिए दोस्तों, आप समझने का प्रयास करते हैं BrahMos missile सिस्टम के इस एक्सटेंडेड रेंज मिसाइल सिस्टम के बारे में। तो उसके पहले जानते हैं ब्रह्मोस क्या है। एक्चुअल में ब्रह्मोस जो डेवलप किया गया था वो डीआरडीओ और एनपॉम के एक जॉइंट वेंचर के रूप में, यानी कि इंडिया और रशिया के द्वारा एक जॉइंट वेंचर क्रिएट किया गया था ब्रह्मोस नाम से। नाम समझना, ब्रह्मोस, ब्रह्म जो शब्द आया है वो ब्रह्मपुत्र से आया है और मॉस जो शब्द आया है वो मॉस्कोवा से आया है। ये भारत और रशिया की नदियों के नाम है, उससे नाम मिला है ब्रह्मोस, यानी कि इंडिया और रशिया द्वारा जॉइंटली ब्रह्मोस को डेवलप किया गया था। अभी इसका land, sea, air, all weather, day night सारे वर्जन जो है वो हमारे तैयार हैं। 2001 में जब ये ब्रह्मोस को बनाने की शुरुआत की गई थी तो उस समय पर ब्रह्मोस केवल 290 किलोमीटर की रेंज रखता था। कितनी? 290 किलोमीटर। इवन 2015 तक भी भारत के ब्रह्मोस की रेंज केवल 290 किलोमीटर थी, क्योंकि भारत MTCR का भाग नहीं था। ऐसी कंडीशन में भारत की Cruise missile के ऊपर ये रेस्ट्रिक्शन थे कि भारत की Cruise missile सिस्टम की रेंज 300 किलोमीटर से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। ऐसी कंडीशन में भारत जो है 2016 तक 290 किलोमीटर तक ही BrahMos missile की रेंज को रख पा रहा था। 2016 जून के महीने में भारत ने Missile technology control regime जो है वो ज्वाइन किया, जिसके बाद अब भारत और ज्यादा लंबी रेंज की मिसाइल को टेस्ट कर सकता है, डेवलप कर सकता है, जिसके बाद लगातार ब्रह्मोस की रेंज को बढ़ाने का प्रयास किया जा रहा था। रिसेंटली आप लोगों ने देखा होगा 29 दिसंबर 2022 के दिन भारत ने सुखोई फाइटर जेट से 450 किलोमीटर वाली BrahMos missile को टेस्ट किया था। 450 किलोमीटर तक 2022 में हम पहुंचे थे और अभी जो टेस्ट किया गया है उसके अंदर ब्रह्मोस के 900 किलोमीटर वाले वेरिएंट को टेस्ट किया गया है। ब्रह्मोस की कुछ और खासियत बताऊं तो ये एक सुपरसोनिक Cruise missile सिस्टम है जो फायर एंड फॉरगेट टाइप है। मतलब पहले क्या होता था, मिसाइल अगर लॉन्च करते थे तो मिसाइल को लॉन्च करने के बाद में एक थ्रेड लगा होता था, यहां पर रिमोट होता था और आदमी रिमोट से उसको कंट्रोल करता था ताकि सही जगह पे जाके लगे। तो उससे दिक्कत क्या होती थी, जब मिसाइल लॉन्च की दुश्मन को लगी तो दूसरे दुश्मन ने देख लिया, क्योंकि ऑब्वियसली जब लड़ाई हो रही है, युद्ध हो रहा है, तो उस समय पे एक दुश्मन आपका सामने नहीं खड़ा है, कई सारे और दुश्मन है, तो दूसरे दुश्मन ने आपको देख लिया, वो फिर आप पे फायर कर देगा। ये दिक्कत होती थी और वो रिमोट से कंट्रोल करने की भी दिक्कत रहती थी। वैसा ना हो, इस कारण से फायर एंड फॉरगेट टाइप क्या होती है कि आप फायर कर दो, टारगेट बता दो, ये खुद टारगेट को ढूंढ के पहुंच जाएगी वहां पर अटैक करने। वॉरहेड न्यूक्लियर 300 kg तक हो सकता है और सुपरसोनिक मिसाइल सिस्टम है 2.8 मैक, यानी कि साउंड की स्पीड से 2.8 गुना ज्यादा स्पीड पे चल सकती है। इसके अंदर दो अलग अलग स्टेजेस है। क्यों ऐसा? देखो, एक Cruise missile सिस्टम है। अब Cruise missile सिस्टम की खासियत क्या होती है? Cruise missile सिस्टम जो होता है वो धरती के पैरेलल चलता है। जैसे मैंने ब्रह्मोस का आपको टेस्ट दिखाया, तो पहले क्या हुआ, ऐसे सीधे गई ऊपर और फिर ये धरती के पैरेलल चलने लगेगी। ये एटमॉस्फेयर के बाहर नहीं जाती है, एक बार ऊपर जाती है फिर ऐसे होके सीधे चलती है। बैलिस्टिक मिसाइल क्या करती है, धरती के बाहर जाती है, एटमॉस्फेयर के बाहर, और फिर टारगेट पे जाती है। ऐसी कंडीशन में बैलिस्टिक मिसाइल की नेचुरली रेंज ज्यादा होती है। आप अग्नि वगैरह की देख सकते हो, intercontinental ballistic missile system आप सुन सकते हो। क्रूज का आप बहुत कम सुनोगे, क्रूज जो है वो इंटरकॉन्टिनेंटल है, क्योंकि Cruise missile सिस्टम जो है वो धरती के पैरेलल चलती है। अब आप समझना, बैलिस्टिक मिसाइल के अंदर ऐसे केस में क्या होगा कि ये स्पेस में जाती है, वहां ऑक्सीजन नहीं होता, तो इस कारण से यहां पर रॉकेट इंजन लगता है और ऑक्सीजन का सपोर्ट भी है साथ में, ऑक्सीजन का टैंक भी बैलिस्टिक मिसाइल में रहता है। पर Cruise missile जो है वो ऊपर नहीं जा रही, ये एटमॉस्फेयर में ही है, तो इसको अलग से ऑक्सीजन के टैंक की आवश्यकता नहीं है, ना ही इसको रॉकेट इंजन की आवश्यकता है। ऐसी कंडीशन में Cruise missile के अंदर जेट इंजन लगता है। अगर ब्रह्मोस की बात करूं तो ब्रह्मोस के अंदर दो स्टेज है। सबसे पहली स्टेज के अंदर जब सरफेस से ये ऊपर उठती है तो उस समय पर इसमें solid fuel rocket booster use होता है। फिर उसके बाद में लिक्विड फ्यूल रामजेट इंजन, जो कि जेट इंजन है, वो इसे क्रूज के रूप में चलाता है। ब्रह्मोस भारत के अंदर इंडिजिनसली डेवलप्ड है, पर शुरुआत में था कि 2004 तक 13% ही इंडिजिनस आइटम इसके अंदर लगे हुए थे, बाकी सब रशिया से आता था। अभी 75 इवन 78% तक ब्रह्मोस जो है वो भारत के अंदर इंडिजिनस बने हुए पार्ट से डेवलप हो रही है।
पर रामजेट इंजन भारत के अंदर बहुत ज़्यादा डेवलप नहीं है ब्रह्मोस के लिए। रामजेट इंजन अभी भी रशिया से आता है। इसी कंडीशन में 100% इंडिजिनस ब्रह्मोस को नहीं कहा जा सकता। अभी रिसेंटली डीआरडीओ द्वारा अलग अलग प्रोग्राम चलाए जा रहे हैं, रामजेट इंजन को भारत के अंदर डेवलप किया जा रहा है, जो आने वाले समय में इसी BrahMos missile के अंदर लगेंगे, जिसके बाद जो BrahMos missile है वो 100% इंडिजिनस आने वाले समय में होने वाली है। I hope आपको ये सारी बातें समझ में आई होंगी। लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक करना, लेक्चर बहुत अच्छा लगा हो तो नीचे साथ रिटर्न कमेंट करना। यूपीएससी सीएससी की तैयारी करना, इंडिया के टॉप एजुकेटर से ऑफलाइन क्लास के अंदर पढ़ना है तो 2024 के बच्चों के लिए सीसेट का क्रैश कोर्स और प्रीलिम्स का क्रैश कोर्स ऑलरेडी लॉन्च हो चुका है, आप इसके अंदर जुड़ सकते हो, नीचे लिंक मैंने बताई हुई है। इसके अलावा अगर हमारा सेंटर देखना है तो इस वीडियो को एंड तक देखना।